Dear students, have a great morning to you all. Today I am going to teach you science for standard 2. Lesson है हमारा plants around us. इस chapter में मैंने आप लोगों को previous वीडियो में भी कुछ points डिफाइन की थी और इस class में मैं आप लोगों को plants अपना भोजन कैसे बनाते हैं और उनके जीवन चक्र के बारे में बता हूँ. उनकी plants का life कितने years तक होता है? Plants make their own food. पौदे अपना food प्रेंग प्रिपेर करते हैं. Leaves of a green plant make food for the plant with the help of air, sunlight and water. Plants की पतियां plants के लिए food प्रिपेर करते हैं. With the help of air, water and sunlight. Air, water और sunlight की help से plants food प्रिपेर करते हैं. The stem carries this food from the leaves to all other parts of the plant. और उस prepared food को plants के stem उनके सभी parts में पहुंचाते हैं, प्रिपेर करते हैं. किस food को जो plants, leaves के help से प्रिपेर करते हैं. और उसको plants किस चीज़ के थुरू अपने सभी parts में पहुंचाते हैं. तो stems के तुरू, किस के तुरू, stems के थुरू. Food which is not used by the plants is stored in roots, stems, leaves, fruit, flowers and seeds. बचा हुआ फूट जो plants के द्वारा यूज नहीं किया जाता है, वो stored रहता है plants में. तो कहां पर वो stored रहता है, in roots, plants के root में, stems means तना, leaves means पत्तिया, flowers means flower में, fruit means fall. तो and seeds, तो यह सभी ऐसे parts है, plants के जिनमें food stored होता है, कौन सा food जो plants के द्वारा यूज नहीं होता है, वो flowers में, roots में, stems में, leaves में, seeds में, fruit में, इन सभी में stored रहता है. जिसका यूज हम human wings भी करते हैं, plants के plants में जो fruit लगते हैं, या कोई flower है, तो उसका यूज हम लोग करते हैं, तो plants खुद भी अपने लिए food prepared करते हैं, leaves के help से, और हम human wings के लिए भी उनमें stored food बचा रहता है. Second point है हमारा life span of plants, पौधों का जीवन काल या जीवन चक्ट जिसको करते हैं, वो कितने दिनों तक life करते हैं, और means उनका life कितने याज तक का होता है. Life span of plants, all living things take birth, grow, grow old and finally die. जितने भी living things हैं, वो take birth, पहले जन्म लेते हैं, grow old, उसके बाद उनमें grow विकास होता है, बड़े होते हैं. and finally die, जन्म लेने के बाद growth होती है, बड़े होते हैं वो, young होते हैं and finally die और उसके बाद उनकी मिर्टियों हो जाती है, तो उसी तरह से plants में भी होता है. plants are also living things, plants भी living things में आते हैं, उनमें भी उसी तरह से life span होता है. they usually grow from seeds and life for a few months to a few years. usually यह किसी भी seeds से अंपुरित होके कोई भी plant बनता है, और वह कुछ महीनों से लेके कुछ सालों तक उनका life होता है. trees live for many years, जैसे trees है, कोई बड़ा mango tree, इसी तरह से mist trees, जिसके woods strong होते हैं, और वो काफी years तक उनका life होता है. some बन्यान trees are more than a thousand years old, कुछ बन्यान trees ऐसे होते हैं, जो हजारों साल तक जिनका life होता है, हजारों साल तक, trees जैसे की mango tree है, तो उसका life कम होगा, maximum 30, 40 years old, maximum इतने दिनों तक उनका life होगा, लेकिन कोई बन्यान tree है, तो वो हजारों साल तक उनका life हो सकता है, plants like mint and coriander, life for a few months only, और जैसे छोटे plants हैं, like coriander, mint, तो इनका life बहुत कम होता है, यह कुछ months तक ही life कर पाते हैं, कुछ months तक ही रहते हैं, तो मैंने आप लोगों को आज दो topic बताया, इसको आप लोग अपनी copy पर note कर सकते हैं, देख के remember कर सकते हैं, और नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को आगे का topic बताऊंगी, thanks, बढ़ आंगे I ता, उताओ क कब बताओ के बताओ, क सिसके बताओ भाणास पीडास के वीडियोड से